हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका Target For IQ में। कैसे हैं आप लोग? देखिए दोस्तों, इस वीडियो सेगमेंट में हम बात करने वाले हैं विषाणु यानी वायरस से संबंधित रोग जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, चाहे वो कोई सा भी एग्ज़ाम आप लोगों का हो, ठीक है। तो आप लोग इन्हें नोट कर लें और मैं जिस जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा वो आप लोगों को मैं बता दूंगा, तो उसे तो ज़रूर नोट करके अपने नोटबुक में उसको नोट कर लें, क्योंकि जो बाकी कुछ इसमें से इम्पोर्टेंट नहीं है वो मैं वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ जो भी लोग तैयारी में लगे हुए हैं, खासकर जुडिशरी एग्ज़ाम के जीएस के लिए और लोअर और अपर पीसीएस के लिए, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आप लोगों तक नोटिफिकेशन और अपडेट पहुंचती रहे। इसकी पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर इसकी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए, चेचक है स्मॉल पॉक्स जो रोग है उससे संबंधित अंग जो है ह्यूमन बॉडी का वो है त्वचा यानी स्किन, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जापानी इन इंसेफ्लाई इंसेफ्लाइटिस और पोलियो और बाल पक्षाघात ये किसको करता है? केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड्रो वायरस जो है वो पोलियो का रोगजनक है, ठीक है। मतलब इसका ये है कि एंड्रो वायरस जो होता है वो पोलियो को शरीर में यानी ह्यूमन बॉडी में उत्पन्न करता है, ठीक है। नेक्स्ट है वायरल बुखार, ठीक है, ये भी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छोटी माता यानी चिकन पॉक्स त्वचा यानी स्किन को डैमेज करता है और उसी से प्रभावित अंग है स्किन। नेक्स्ट है चिकनगुनिया और मच्छर के द्वारा होता है, ठीक है, ये करता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को, ठीक है, और मस्तिष्क ज्वर दोनों, ठीक है। इसके बाद गलसुआ यानी मम्स, ये करता है कर्ण पूर्व या कर्णमूल यानी पैरो पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और इसके सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो ये वाला है, ठीक है। और एक चिकन पॉक्स है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम बात करें तो पीलिया यकृत को, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हेपेटाइटिस यकृत लीवर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद पीस ज्वर तंत्रिका तंत्र को, खसरा ये भी त्वचा को, रूबेला वायरस की वजह से होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जुकाम श्वसन नलिका, ठीक है, नेत्र शोथ नेत्र में डेंगू, डेंगू को बोलते हैं हड्डी तोड़ बुखार यानी हड्डी तोड़ फीवर बोलते हैं, ठीक है।
बोन ब्रेक फीवर इसको बोलते हैं, तंत्रिका तंत्र इससे प्रभावित होता है। इबोला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इबोला वायरस है और इससे किडनी और यकृत दोनों इससे प्रभावित होते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लेंगे। और ट्रोकोमा नेत्र से संबंधित है, बहुत ज़्यादा इससे प्रभावित तंत्र होता है, ठीक है। रेबीज़ ये बहुत ज़्यादा आता है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए रेबीज़ किसके कारण होता है, ठीक है। तंत्रिका तंत्र को ये प्रभावित करता है और उस वायरस का नाम है रेबडो वायरस, ठीक है। नीचे हम पढ़ लेते हैं, चमगादड़, कुत्ते, बिल्ली, बंदर, घरेलू मवेशी, गाय और जैसे गाय के काटने से रेबीज़ का रोग हो सकता है। यह रोग केनिन यानी दांत के काटने पर होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कुत्ता काट लेता है तो उसे रेबीज़ हो जाता है, यानी काटने से ही ये रोग फैलता है। इसके बाद है मुंह पका, खुरपका, ये मवेशी यानी जो पालतू पशु होते हैं उनके अंदर होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी, और ये भी वायरस होता है। डायरिया और या पेचिस, ठीक है, रोटा वायरस इसको बोलते हैं, ठीक है, अगर इसका बायोलॉजिकल नेम है रोटा वायरस, और ये आंत को प्रभावित करता है, ठीक है। एक है सारस यानी सर्व सर्व एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ये है श्वसन नलिका, वेरी इंपॉर्टेंट है। एड्स है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, श्वेत कोशिकाएं W W W W E, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Sorry friends, W B C यानी W B C, white blood corpuscles को ये प्रभावित करता है, ठीक है। एड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद हम कर लेते हैं रोड एड्स रोग के लिए उत्तरदायी कौन सा है विषाणु, वो होता है एच I V, यानी एच I we की फुल फॉर्म है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके खोजकर्ता थे Robert Gallo and Luc Montagnier, ठीक है, इसको नोट कर लेंगे, एग्जाम में बार बार ये पूछा जाता है, ठीक है। और इसे सर्वाधिक प्रभावित होने वाले हैं यकृत और त्वचा। और रोकथाम के लिए, ठीक है, इसके एक कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, उसका नाम है आह्वान, ठीक है। और संकल्प परियोजना भी एड्स के उन्मूलन से ही संबंधित है। भारत में इसका पहला मामला 1986 में आया था, ठीक है। और विश्व में ऐसा एच I we के जो मामले हैं वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। और इस तरह इस क्रम में देखें तो भारत का स्थान एड्स के मामले में तीसरे स्थान पर आता है, ठीक है। इसका लक्षण क्या है, सरदर्द, वजन घटना, दीर्घकालीन डायरिया, निमोनिया रोग आदि, ठीक है। एड्स के प्रयोग प्रसार कैसे होता है, असुरक्षित यौन संबंध, संक्रमित सुई का प्रयोग और पीड़ित व्यक्तियों के द्रव अन्य व्यक्ति में शरीर में पहुंचाने से, यानी ब्लड डोनेट करने से या ब्लड को ट्रांसप्लांट करने से, कटे घाव द्वारा और पीड़ित व्यक्ति महिला द्वारा शिशु को दूध पान, दुग्ध पान कराने से, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। मच्छर या अन्य कीट काटने से एड्स रोग नहीं फैलता है, ये भी चीज़ आप लोग याद रखें।
फ्रेंड्स, इसके बाद हम बात कर लेते हैं bacteria यानी जीवाणु जनित रोग। जो bacteria से रोग होते हैं उनसे कौन-कौन से प्रभावित अंग, ह्यूमन बॉडी के कौन-कौन से रंग, अंग डैमेज हो जाते हैं जिन पर काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो देख लेते हैं टीबी और क्षय रोग या तपेदिक बहुत बार आ चुका है, उससे फेफड़े प्रभावित होते हैं, लंग्स। इसके बाद बात करें, ठीक है, ये दूषित दूध से फैलते हैं, ये काफ़ी बार आ चुका है ये भी, ठीक है। इसके बाद हम इसमें ज़्यादा नहीं पढ़ रहे। इसके बाद है निमोनिया, फेफड़े से संबंधित है, फेफड़े को प्रभावित करता है। हैजा छोटी आंत को, ठीक है। इसके बाद टिटनेस तंत्रिका तंत्र को और मांस में मांसपेशियों को, कोढ़ या कुष्ठ रोग जिसे हम बोलते हैं वो भी तंत्रिका या त्वचा को, ठीक है। इसके बाद हम बात करें फ्लेग यानी उपनाम है काली मौत, ये भी रक्त और फेफड़े को, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्लेग वाला। इसके बाद बात कर लेते हैं हम टाइफाइड, ये भी आंत को, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काली खांसी गले, सिफिलिस जनन अंग, ठीक है, और गठिया और बाई का दर्द जिसे बोलते हैं, गठिया का गठिया बाई, वो है जोड़ों में, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये भी। इसके बाद हम बात करते हैं डायरिया और पेचिस, ये ये इंपॉर्टेंट है, ये भी है आंत। और एक डिप्थीरिया दूषित जल होता है उससे ये फैलता है, जीवाणु है इन, ये हमेशा नमी में ही होते हैं। देखिएगा सारी चीज़ें हम देखें तो कहीं ना कहीं डायरिया है, पेचिस है, ठीक है, काली खांसी है, ठीक है, फ्लेग है या कुष्ठ रोग है, टिटनेस है, हैज़ा है, निमोनिया है, ठीक है, या टीबी है। कहीं ना कहीं ये जीवाणु हमेशा वहीं होता है जहाँ पर थोड़ी सी नमी या पानी यानी वाटर का थोड़ा इनमें इन्वॉल्वमेंट रहता है ह्यूमन बॉडी का, ठीक है। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। इसके बाद हम कुछ देख लेते हैं रोग जैसे डेंगू है, ठीक है, और डेंगू किससे फैलता है? एंडीज इजिप्टाई, एक मच्छर का प्रजाति है, उससे फैलता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके जापानी मस्तिष्क ज्वर या चिकनगुनिया, एंडीज इलिप्टाई, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको याद कर लेंगे। और मलेरिया जो है वो एनफ्लाइज मादा मच्छर से, एनफ्लाफ्लीज मादा मच्छर, इसको नोट कर लेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी मोस्ट है, ठीक है, ये बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं जैसे ब्लू बेबी सिंड्रोम, बहुत बार आ चुका है ये रोग, ये डिसीज़ है, और ये किसकी वजह से प्रभावित अंग होता, होता है इससे, और या ये कहाँ पर किस कारण ये रोग उत्पन्न होता है, तो इसके याद रखेंगे भूजल या खाद्यान्न में उपस्थित नाइट्रेट की वजह से, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इसमें रक्त की ऑक्सीजन आरोहण की क्षमता पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है, यानी मतलब ब्लू बेबी सिंड्रोम जो बीमारी है उसकी वजह से शरीर में जो ऑक्सीजन है उसकी जो क्षमता है, आरोहण यानी ऑक्सीजन लेने की जो क्षमता होती है ह्यूमन बॉडी की कैपेसिटी, वो कम हो जाती है और जिससे सांस रुक जाता है और फिर फाइनली मृत्यु भी हो सकती है। और ये कहाँ किसकी वजह से होता है? भूजल यानी जो भूजल होता है और खाद्यान्न में उपस्थित नाइट्रेट यानी जो कोयले की खान सुरंग होती है उनके अंदर या फिर भूजल यानी समुद्रों के नीचे या पानी वाटर ज़मीन के अंदर, ठीक है। इसके बाद है मिनीमाटा रोग, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा, पारे की उपस्थिति के कारण। इताई इताई जापान कैडमियम की उपस्थिति के कारण होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दोनों रोग कहाँ पर सबसे पहले हुए थे? जापान में, मिनीमाता भी और इताई इताई भी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं वास्त वास्तफिति, वात स्फीति, वात स्फीति बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये फेफड़ों की बीमारी है जिसमें सांस लेने में असुविधा होती है और तंबाकू सेवन करने के कारण ये शरीर में फैलता है, ठीक है। एक है यूसो, ये भी जापान का है और ये भी पीसीबी, पीसीबी यानी होती है पॉलीक्लोरिनेटेड बाईफिनाइल की वजह से ये शरीर में होता है और इसका वाहक है। ब्लैकफुट बहुत ज़्यादा आया है, ताइवान की बीमारी है और आर्सेनिक की वजह से ये शरीर में आता है ब्लैकफुट, ठीक है। तो ये कुछ फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट बीमारियां थी, I hope आपको समझ में आ गई होंगी सारी की सारी। अब प्लीज़ इनको फटाफट से नोट कर लीजिएगा सारे के सारे को, और जो भी मैंने इंपॉर्टेंट आपको बताई है एग्जाम पॉइंट, आप कोई सा भी एग्जाम देने जा रहे हैं एक ना एक आपको यहाँ पर क्वेश्चंस मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो sir thank you so much. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दें, साथ में चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.